मध्य प्रदेश पटवारी भर्ती में हुए घोटाले और फर्जीवाड़े को लेकर विपक्ष का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। शुक्रवार को एक बार फिर से प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के सामने NSUI के अध्यक्ष आशुतोष चौकसे के नेतृत्व में NSUI कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया और सरकार के विरोध में जमकर नारे लगाए। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। NSUI के प्रदेश अध्यक्ष आशुतोष चौकसे ने आरोप लगाया है कि यह सरकार घोटालेबाजों की सरकार है और युवाओं के साथ सरकार ने धोखा किया। व्यापम घोटाला एक और दो के बाद अब तीसरा घोटाला कर लगातार सरकार युवाओं के साथ अन्याय कर रही है, जिसको अब सहन नहीं किया जाएगा।
देखिए जिस देखिए देखिए जिस प्रकार से आप देख रहे हैं कि लगातार आपने 2013 में देखा व्यापम घोटाला, जो कि विश्व का सबसे बड़ा घोटाला था, जिसमें छात्रों के साथ, अभ्यर्थियों के साथ, प्रतियोगितों प्रतियोगियों के साथ कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उनको ठगने का काम करा था पैसे लेके। आप देखेंगे कि व्यापम घोटाले में 50 से ऊपर हत्याएं जो कि व्यापम घोटाले में हुई थी और कई लोग जेल गए थे। उसके बाद देखेंगे कि आप कृषि का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी व्यापम घोटाला हुआ और एक बार फिर से ये पूरे देश का सबसे बड़ा घोटाला होने जा रहा है, पटवारी घोटाला, जिसमें आप देखेंगे कि जिसके साक्ष्य आपके सामने है कि एक कॉलेज में दस बच्चे लगातार मेरिट में आते हैं और एक ही समाज के मेरिट में आते हैं, और वो कॉलेज भी किसका, भारतीय जनता पार्टी के विधायक का कॉलेज। तो इससे कहीं ना कहीं स्पष्ट हो जाता है कि ये व्यापम से भी बड़ा घोटाला होने वाला है। जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी शिवराज सिंह चौहान अभ्यर्थियों से पढ़ने वाले अभ्यर्थियों को छोड़कर उनके साथ कुठाराघात कर कर पैसे वालों से पैसे लेकर उनको पटवारी बनाने का काम कर रही, तो आज हम भी व्यापम व्यापम पे जा रहे हैं कार्यालय पे पैसे लेकर सूटकेस भरकर कि हमसे भी पैसे लीजिए और हमको भी पटवारी बनाने का काम कीजिए।
वहीं प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में NSUI कार्यकर्ताओं ने नकली नोटों के साथ व्यापम कार्यालय पहुंचकर मांग की और कहा कि हमसे भी यह नोट ले लो और हमें नौकरी दे दो। Bureau report, MP news, Bhopal.